नमस्कार दोस्तों, Gyan Circle यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस संसार में कोई भी प्राणी ऐसा नहीं होगा जो धन की इच्छा ना रखता हो। हर कोई यही चाहत रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वो अपनी सभी इच्छाएं पूरी कर सके। यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन तो हो ही कि वो अपना गुजारा कर सके। दोस्तों, धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राह चुनते हैं, वो धन पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, परंतु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर अतिशीघ्र धन कमाने की कामना करते हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास पैसे ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाते। उनकी इस आदत का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि सुबह उनका पर्स पैसों से भरा रहता है, लेकिन शाम होते ही कुछ चंद सिक्कों के अलावा उनके पास कुछ भी शेष नहीं रहता। ऐसे में अधिकतर लोगों की शिकायत रहती है कि उनके पास धन तो आता है, परंतु अधिक समय तक टिक नहीं पाता। दोस्तों, इसी तरह की समस्या से निपटने के लिए आज के इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसे शास्त्रों से जुड़े अचूक उपाय लेकर आए हैं जिन्हें अपनाने से आपके पास सदैव धन टिका रहेगा और आपका पर्स कभी भी खाली नहीं होगा। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे बहुत ही महत्वपूर्ण और खास चीजों के बारे में जिनको करने से आपके जीवन में धन, सुख और समृद्धि खुद ही आकर्षित होती है। दोस्तों, अगर आप अपनी नाभि में कुछ बहुत ही खास चीजें लगाते हैं तो तुरंत ही इससे आपके आसपास की ऊर्जा तो बदल जाती ही है, बल्कि धन प्राप्ति के नए-नए मार्ग आपके जीवन में खुलते हैं। क्योंकि जब भी आपकी ऊर्जा बदलती है, नकारात्मक से सकारात्मक होती है, तो खुद ही सुख और समृद्धि आपके जीवन में आकर्षित होने लगती है। लेकिन इसके पीछे का रहस्य क्या है और यह किस प्रकार कार्य करता है, आपको इसके बारे में पता होना बहुत जरूरी है। दोस्तों, इसीलिए आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको ये करना है, इस प्रयोग के कितने ज़्यादा लाभ आपको मिल सकते हैं। इसलिए इस वीडियो में बताई गई सभी बातों को बिल्कुल ध्यान से समझकर आप इसका लाभ जरूर उठाएं, क्योंकि जब भी आप इस प्रयोग को इस्तेमाल करते हैं तो खुद ही एक दिन आपको इसके परिणाम दिखने शुरू हो जाते हैं और ये इतना शक्तिशाली प्रयोग माना जाता है। दोस्तों, आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि जब भी बच्चा छोटा होता है और छोटा बच्चा माँ के पेट में होता है तो माँ की नाभि से उसे सारा पोषण मिलता है, यानी कि जितनी भी चीजें वो ग्रहण करता है वो माँ की नाभि से ही प्राप्त करता है। इसलिए नाभि का बहुत ही ज़्यादा खास महत्व माना जाता है, लेकिन काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता, इसलिए वो धन लाभ उठा नहीं पाते। लेकिन दोस्तों, ये जितनी भी बातें हम आपको बताने वाले हैं, इनको ध्यान से सुनकर समझकर अगर आप अपने जीवन में उतारते हैं और इनका इस्तेमाल करते हैं तो निश्चित ही बदलाव होता है और जो भी आप पाना चाहते हैं वो चीज़ें आपको मिलती हैं। सुख समृद्धि धन आपकी ओर आकर्षित होता है। दोस्तों, जब भी आपके होंठ फटते हैं तो आप तरह-तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी आपको फायदा नहीं मिल पाता। लेकिन दोस्तों, जब भी आपके होंठ फटते हैं तो आपको सिर्फ इतना करना है कि अपनी नाभि पर सरसों का तेल आपको लगा लेना है। सिर्फ इतना करने से आपके होंठ फटने बंद हो जाते हैं और आपको अपने होंठों पर और कुछ भी लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो आप खुद देख सकते हैं कि किस प्रकार नाभि पर कुछ खास चीजें लगाने से आपको फायदा मिलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, इसी प्रकार से अगर आपका गुरु ग्रह खराब है तो आप अपनी नाभि में थोड़ा सा हल्दी का तिलक लगाना शुरू कर दें। ध्यान रखें, आपको गीली हल्दी का इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि सूखी हुई हल्दी का थोड़ा सा तिलक आपको अपनी नाभि पर रोजाना करना चाहिए, क्योंकि जब भी आप ऐसा करेंगे तो इसी से आपके ग्रह पर असर पड़ता है और आपका गुरु ग्रह बलवान बनना शुरू हो जाता है। इसी से आपकी ऊर्जा तुरंत बदल जाती है और आपकी नकारात्मक ऊर्जा सकारात्मक होनी शुरू हो जाती है। और जब भी ऐसा होता है तो धन आपकी ओर आकर्षित होता है। जिस प्रकार गुरु ग्रह किस्मत का ग्रह होता है तो हल्दी को नाभि में लगाने से किस्मत बलवान बननी शुरू हो जाती है। इतने ज़्यादा फायदे आपको इस प्रयोग से प्राप्त होते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे Gyan Circle यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। दोस्तों, मैं मिलूंगा आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।